आम नमू भगवते बाशुदे बाया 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 स्रीमत भगवतम सस्थास्तंबा प्रतम अध्यान श्लोका पंचाड़ जेन जवां जथा धर्मो धर्मो बेह सम्मीहिता हा सववतत पलंगुंते तथा तावद मुत्रबई जवां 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 पलंगुंते बाश्तंबा प्रतम अध्यान श्थाववत्रबई जाबान, to which extent, जे परजंता, जथा, in which manner, जे परिभाबे, अधर्मह, ये रिलिजिस अक्टिविटीज, अधर्म, धर्मह, रिलिजिस अक्टिविटीज, धर्मह, बा, और, किम्बा, इह, in this life, एही जन्नरे, सम्निहिताह, पर्फर्म, खुरुता, साह, that person, से ब्यक्ति, एब्बा, इंडीड, बास्तविक, तथ खड़ं, the particular result of that, तारा निदिष्ट अपड़, भूखते, एंज्वाइज अफफर्ष, भोग करे, तथा, in that way, सही प्रफरे, ताबत, to that extent, से पर्जंत, अमुत्र, in the next life, परौ जन्री व्उएउ परी नदीड, बास्तविक, Translation by वुच्छल्य प्रभगत्वाट, इंग्लिश, In proportion to the extent of one's religious or irreligious actions in this life, one must enjoy or suffer the corresponding reactions of his karma in the next. श्रिला प्रभुपार्ण्ग कृता श्रिला इंग्राज अनुबाद रा, श्रिला गुरुबेंग कृता ओडिया अनुबाद, इह लोकरे जेउं ब्यक्ति, जेउं परिमान और जेउं प्रकार धर्म और धर्म आचरण करे, परो लोकरे सही ब्यक्ति, सही परिमान और सही प्र कार्मोपला भगवकुर्था है, पर्पट बाई स्रीला प्रभुपाद इन इंगलेज़, आस्टेटर इन भगवत गिता, उर्धंग अच्छंती सत्वस्था, मध्धीत इस्थंती राजसह, जगन्या गुणा बुतिस्था, अधो अच्छंती तामसह, कि एकखा। स्थआ है, जगनाई पुणती हैं, जगनाई अच्छंती हूदीर पोने साथने किएे विए। ऑचंती। sinful acts remain within this middle planetary system and those who perform abominable sinful actions must go down to hellish life. स्विलब प्रभुताद्न कुता सुलकर इंग्राजवास्थार पधान काई साभाबत्ताकु श्रीलब भुदोऑंग कुता ओर्यामुदाद्धु स्वीमत भगवत गितारेक वहजय ची पुर्धन गच्छंती सप्तोस्था मध्धेत इस्थंती राजसा हा जभन्या गुना भुतिस्था अध्धो गच्छंती तामसा हा जेव मने सत्तिक कर्म करंती समाने उच्छ लुको कु उन्नित होई देवता होंगी जेव मने साधारन भावे क्रिया करंती एबं अत्यधिक पापो करंती नहीं समाने मत्य लुकोरे रहांगी एबं जेव मने जभन्या पापो कर्म करंती समाने निश्चित भावे नखको कु ज स्रीमत भागवतम सस्थ संद्र वाथम अध्यां रज्यों पॉंचे इस नमद स्लुकर अज्ये ठेरे में पार्थकले स्लुकर जम्म दुत्तमाने भागवान स्री बिस्नु दुत्तमाने को एक सब्सक्राइब कान कोई चेंदे ना समाले कहुच होनती यहार लökरे जेउं ब्यक्ति जेउं परिमाण ओं जेउं प्रकार धर्मा अधर्मा अचर्ण करे प्रल्लो करे शेय बहगति, सेय परिमान और सेय पतार कर्म खळाम दोगे। ए भौतिक जगत तरे पांचोटी कथा देखा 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 दूर। हमें पुल्बरू पुच्छुट। शे पांचोटी कथा कर्म ना आत्मा, परमात्मा, कालो, कर्म और क्रक्रोधि परमात मैं ठी साखी सरुपरे विद्धमां ठांते एक कनिशिका जरे लिप्ट पूंती नहीं किंडो जीबर का अंतर अरे अंतर जामे रूपरे जीबर को जपए मनुष्य सरीर प्राथ्थ हुय है noise dogs रूपनीत करंती मनुष्य शरीवरा बा मनुष्य जन्मरा सुजोग नई ए अक्ति भयंकरा जन्ममुतु चक्र रू संसार दादाना रू भयंकरा भूतिका जन्त्रनादय क स्थित्ति रू उद्धार काईडा से चईत गुरु रूपरे बा अंतरजमी रूपरे जीब को अनुप्रानित करूंती बाहरे गुरु रूपरे शाधु रूपरे बन सास्था रूपरे निज़कु प्रकासित करूंती किन्तु प्रत्तक्ष भावरें, पनुसी क्याजियरें, थिये संस्तिस्ट फोन्तिन, तक्षी सरुपरें विद्धाम। थिये भली काड़ा बाद समय, थिये कांकर गतानु गतिका पत्तारें, अनंत काड़ा, कांकर आधियम तनौन। थिये सबु बले नित्य परिवर्थन शुला हिसादा, गति गोर्थन। परिवर्थन अर्था धरसप्ट काल, त्रेत्य द्वापर, पली, ग्रिश्मरुतु, बर्षारुतु। ये सबु काड़ चक्र रभुन्य लेता, को नाधी काड़ु सही बली सिए, निजकु बिष्टारी तो करी चारतु। तांकर आधियम तनौन। आउर हेला किये, ना काड़ गले परमात्मा करें। आउर हेले प्रक्रुति, जिवात्मा एबं कर्मा। ये तिमोटिजा का क्रिया शुला। आधर जिवात्मा जे रहिला। शिये ये भूत्त प्रक्रुति को उपभु करें। चन्चल मना होई उते। आकांख्या पोशुन करें। से ये आकांख्या और प्रक्रुतियनु जाई। ये कोई प्रका प्रक्रुति कोई पुभु करें। कही जने प्रक्रुति प्रेमी कभी अती सुन्दर गिरी गुहरे बा जड़ा प्रपात निकोटेरे बा साधर सज्ज्यारे कुपभु करें। कही निच्चे प्रक्रुति संपन व्यत्ति इंद्रतित्ति प्रत्तक्ष्य वहरे पासविक पुपारे। शे प्रक्रुतिक उपभु करें। एबहिल ब्यक्ति र निजर भाबना अनुसरे आत्यांख्या अनुसरे शे भुत्त प्रकुतिकु उपभु करें। चस्टा करें। जेत्ते वड़े से भूत्य प्रकृति को उपभव करें। तारा भाबना अनुसरें ताको गोटिये स्वरीर मिले। से स्वरीरटा गोटे निधिस्टा प्रकृति संबलेता ही थी। जिये चाहें। जेसे की परी एका स्वरला नितिमा जिवन जापनों करी सांतीरे एक जगतर रही थी। किन्तो सांतीरे प्रकृत उच्छ जे भगवान तांको भुली जाई। से सांतीरे रही भार कामाना जोग पस्वन करें। जे तो एक असत कामना भगवत चणार बिंदर प्रपन्न व्रतित शांतीरे नार्गृत प्रस्वत असन भव्शेटा से भुली एक। और तार एक कामना न अध्यन एक इंद्रीरे तुप्प्प्रीकारे कामना। तार से कामोना न जाई, शे गोटे स्वरीर अप्रत्त, जो स्वरीरटी एते भ्यंकर ही न थाए, किन्टु शे चाहें कि परी निर्ला परिवेस जागे रहीवा, कहा दुखर रहीवानी, कहा रो सुखर रहीवानी, किन्टु सही रकम उपए रहे, शे प्रकृति को प्रकृति रो कार्जय कना, न तार भावना आनु जाई, से भली गोटे प्रकृति सम्बलिता शरीर एबंग मनना से निद्धिस्ट जीवात्मा को से प्राक्तो करे, फरे जीवा गोटे निद्धिस्ट प्रकृति जुखता शरीर एबंग मनना प्राक्तो हाला करे, प्रकृ प्रक्रुती क्रिया करूँची, किन्तु प्रक्रुती मनुखुमाना क्रिया करूँची, प्रक्रुती क्रिया करूँची, जीबन माय जीबरा उपस्थती करूँची, जेपरी सिलिंग ठांती क्रिया करूँची, मनुखुमाना क्रिया करूँची, विद्धुत सक्ती तादेर प्रभाहित है लख्रजाईद से क्रिया कुछी, इलेक्टल्सकी से रकनदो, जीबात्मा छिए बाण्चार पुसन कुरुची। मुटे धरकी, प्रप्रकुति भुद्धप्रकुति, जीबात्मार भावना आनुशारे, तकु गटिए प्राप्त होई जहां हो ना काई कि स्वरीर जने प्राप्त होई चे माने जने क्रिया वा कर्मो करीवा कुछ बात चार। जने प्राप्त होई जिवा करीवा करीवा कुछ बात चार। भुतिका जगतर है, चिन्मय प्रकृति जगे दोची चिन्मय जगतर है, उभाय जगतर से प्रकृति रा नियंत्रा दिए, एबंग प्रकृति होची कृष्ट्नां कर नियंत्रा दिए, क्याना से परमेश्व, एइक पन्ता बुजी काल लगशा, बुजी काल लगशा, बुज अंदर उच्छ, भगवायम को चर्णारविंदर प्रपन्न हभा व्यतिरिक्त, मुँँ कदा पी सांती पाई पारी भी नाहिए, अनंद पाई पारी भी नाहिए, जीवचेते लुए कथा भुली जाओची, भगवायम को भुली, सांती रसी एकोटा धुल्न पंथा अन्य सुन आम पुर्वरु ये उधान बाई ची आगरू आउधर कोची, आल सुच अब टू इंगलेस अपर प्रजर निक दे लुए, जन अस्ती धन्नी ब्यक्तिक थिल्या, तांकर एकोमात्रा संतायन पहले गटिव थिला, तांकर अचड़ाचड़ा धन संपतिक थिला, शेश्वरे पहले आरे पुओ, मोरो जेतिकी धन संपति अच्छी ही, तु ये दिखाले बसी खाईबू, आसन दा चौदवपूर्श पंत मतन से स्वरिवा, मुख खुप सेग्रा मरीवा की जाओची, कि मरीवा पुर्वा ततो वटे उपदस पी जाओची, एको बेदवाख्या परी मा बापा तर आखी बुझे देला, वो स्राधा कर्म जहा, सास्त्र में तो अच्छी, बापा पहिं तर दसाह कर्म ते दी संपन कला परे, ते कला मुख बापा अंगर इच्छा थे ला, मुटे भौला स्थाना रही भी, छी से तु कौन कला तांकर बड़ा दोंगा थिला, नव बाड़ी दिक्री कर देए, नवकारे, सबो सुना, गहना, गांठी, आश्वाव पत्र सबू रखी करी, ते भल्ला स्थाना रा अंग्निया सोने दे भारे, ते स्थाना रे से रही, बहु स्थाना बुली-बुली से दखिला, ते स्थाना अतिर प्राकुतिका सोभारे सिखर अरु कुलुकुलु नादकरी ज़रना बही आईची, ज़रना बही आईची, तापके बड़े नोई टेम बसेची, ज़रना पणियासी नोई रे पडुची, बहुत दुख्यर आजी भर्ती चंती, अती सुन्दर, शिये कहला अरे, मो बापात्त मत कहिचील, भला स्थ सुन्दर स्थाना रहिवू, तेमकर यापरी सुन्दर स्थाना मा पूड़े अख्यों मी, बापांगा अत्मार संती पाइं मूँ एईथी रहिए, कोई कीची तो पोई सांथिला, लोकोंगों लगेई, सेटी गुटे कुटी रतियारी करी, भरबाडी करी रहिला, कारता अम कि तारा, बादो ही ना तारा सार्यों पोशनु करला, पोशन करला पर अपर असे दिध्वा समय पाउख्यों, थी से जो समय पाउख्यों, से समय रहिए डोंगाटा नही, नोई रहिए, एबंग समूद्र अओ से जो येरे, जोड़प्रप्रा तरे शीले, नवभय करें किसी जोटी रहु थिला किसी दुर रहे बूटे ग्रान थिला ग्रान लुकाँमान कॉरा चासो जमी थिला चासो जमी जिवा को ये यह घर अतुकि पर बहुते टुकि जीवा को रहे सेमाने जानती, जग्दे साइम तमीन टू इंगलेस, समाने जानती, जाई केरे, सेमाने मुंडो जहा तुंडो लगे खरा तरा, सब्धू सवही केरे प्रचुरो परिष्रम करकी, हड़ा नंगलो नहीं चासवासा करन थे, फिए चासवासात्तर इतल संध्यात्तु खेरंती देखंती ए जुबगती अति आनंद मनगे नोका दिहार परेर लगीची जित्त बोलुब लगीची तांकार प्रबलोई उसा हाल। कहले कहले आमें गध्धो परी खट्टु छुब मुण्डो जहा तुंडर ने कि अकथने परिश्वन कर चुब अठचा दिन्नको दीबला दिमुठा पाई परुण। किन्तु ये तोटा कोव उटकोव विदेशुदाची आमां गामपाध्य रहुछी। आमें सभु बड़े दखुचु आमें कि पॉस्टर सोचु परिबारा जोगडा हुची कुरारी कटो धरी स्वामी सिभीता जोगडा होलानता क्ये कोच तमें एत्ते कैं जर्मों कुरता पाड़ी पन्ना आई क्ये कोची तमें बाक्की हला टंगा कैंदो होना कोली करता लागिछी किन एक टोका आमों आक्षियागर आंगुटी गेंजिला परी आमों गांपके रहुची आमें खोटी-खोटी आश्चु शियामों को असिलाले भी जोगडा बहारे बुलिची रास्या वाँ थेलाले भी बुलिची वाटा आंगे इसा हलाओ प्रबड़ इसाला किछी मास दक्तर ही आला परे शे जो गांपके रहे जोने पिके बुड़ा लोका शिला शे बुड़ा लोका सम्मस्ते संध्यावले फेरंदी चाश्वास फरी शे दिख़ंटा अगुरु फरी यह शे तोले विश्वाम नो उत्तला जी चारा बुणंग् यह खाई सहला परे प्रशाथ बहुबा डाली बात का उजहाओ शे भोजन पकेला परे दिख़ंटा नो का भिहार करे जिता फिता बोली आराम्बे ता परे जाए स्विये इसुव जानी के ता स्विवा बड़ा अड़ू समाज तोले फेरी ले अड़ू बुड़ा कांक्रा स्विवा ड़ादाध जानी क्वा अपरे खाई में जानी कवाण टुक्ता फिता फिते लारू शेस होटू कारी बुड़ा केला मों तोंती शुखी जाईूची ख़रा अर्मते ये तानि हम होंसा अपन बसंदू बाहर खटी आटा पाड़ तफिता अपन खटी आरे पूप्ता देदी ची तरह देखिए बुड़ा नहीं पूप्ता देखिए बुड़ा नहीं पूप्ता नहीं जमता नहीं महुपकेजिया, मुगल दोक्यानों जाओचे महुपकुन्यानी भी असरा कोन आपने हम्दी कोच ना चौब बदमाक्स कोई शीता को सुसान स्कुत भासार संभाशनां करें लगी लाओ तो तांकर गामबासी मैने सेतिकोले फेरिया थिले सभू एकाठी येले शीता जुपकेजिया, देखों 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 तु ये बुड़ालो कोई केम दी कोच ना चौब बदमाक्स बुड़ालो को एड़ता महुपकेजिया, मुचोगतार कोचु ये जानी देला, ये महा भीपद संभाशनां करें परभता ना चौब बदमाक्स आपकिन दोड़िया ना जाती काब नेखेन कोडिया ना सेठी जो पास्कित सबूद लेसेक्टों लिज़ुट पने अद्धत्य जती पंडी आँ इसाबु ना सवत है पंडीत लोगा अद्धा चाड़ जोना हैं जो प्रणायती सव जीवदा कलाई महागोयम कर जागा सेटु तार जेते सबु मुल्यवान जिन्सतेला सबु डंगारे पठेई कातमारी कहिए इमाना सब भक्वा आओ तेवे ए उधारन अथी दबार तक्वर जोगी बध्ध जीवण भगवान कर वेतित शांती पाइवा कुझे उप्रयास करे सार थलो इंदी भगवान कर चरणार बिंद ही सास्षत संती र उच्चु जेपपर जन्ता में भगवाव 24 बिंद विश्मुरुत ही चुँ सेत्यवा सांती प्रात्तिर संभावना माई मी जो मनोधर्म अनुसारे आमें जेत्य सांतीर मार्ग खोजी लेभी सांती पाइवाना ही एडाच्चीरासत जम्मदुकमनाठी कोईचंदी जिए हे विश्मुरुत गण प्रभुपातांकर धावात दश्यारे प्रा जगत लेख समस्ते पाठी क्याना कही भगवत चतना चुलही कर्मों कर्मा अ अत्ये सेमाने निजोर इंदीरा तुप्ति निजोर इंदीरा तुप्ति सिया अन्यार कॉस्टर कारण हो चुनुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद आज इपन्द सेटा मुक्व साखी सुर्पाछी राजांको अत्याचरत की रत्तन नगरना कंटर कौंगी। शिये सुखर रहेले किते लुकंकरा समझी भींकरा पस्टर अपलागी। शित्वाए प्रकुत जगतरा नियम हुजी। जणंकरा अर्तनादर आउजणंकरा आनंद। जणंकरा दुखर आउजणंकरा सुखर। प्रकुत जगतर इटा धराबंदानियों। जनुकरी जम्राजनतर उत्तमान काईले। हे बिस्टूंद उत्तगणा। यरी जगतरे प्राय कही खृृस्टनाचेतानजलोही करमा करंदुने है। शमानद धर्मा करंदू भाव. 30. शरीरा चअर्हरी करमा करंदू। अर्युत्व समसते पाप। कि जर्वनाकर पापौ एते र्तिब्रोण हें सेमाने मर्टे लोकर जन्म होंगी एबं परवप्ती जन्म तांकर एज़ुगर जो अर्पो मात्रारे पापो करकी वे अग्यान दरे तार परिणाम से रुपँ ये दुखी हेवे बाँ अभाव ग्रस्ता हेवे अभाव ग्रस्ता अभे एई रखंदा अभस्ता से बहुत राएगे एबली बेट्टिं को संख्या सिमीता बहुत काम आठो आहुरी काम को मने ना जिव मने पुन्य कार्जोरे लिप्तो होंगी धर्मा माने दुख्षी को बुभुख्य को अर्ना दवा बस्त्रहिन लुको को बस्त्र दवा प्रुशाप्ता को अन जो सोशिला ब्यक्ति को जोला दवा एबली ब्यक्ति जो मने इसो बहुत कार्जार जीवन कर्था था सिय तेंका पापा कर्मार प्रतिक्या सरुप नक्का जान्ति लोग भुगया को बोगया को भुगया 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 क यह माना संख्या भी नगन्या, याने बाच्चा जय लखी चन्ती, यह उभय प्रकार बेट्टिंगो संख्या, सहरे दासु, नाने जो माने स्वर्ग लोका जान्ती वा जो माने पुनरवार, मर्त्य लोकार जन्ना होंती मनुस्योर्थ, आउ नवेभाग, आउ जो माने उधार आपाईच्यांती स्यांकरा पुनिसी परसेंटेस में, यह 0.1 परसेंट भी खनवे ते प्राय आउ नवेभाग लोका पापा कर्मरे रखता, अते यह माना समझते नक्तों लोका जान्ती, काई कि ना पापा कर्मर करना, ना आरे घरु को भावत दिन पर जो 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 यह ना अते पलो, महसो, जो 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 खानों, तालाउमी की लोका, नामर ओटकी परती परती प्ती? यह भली व्यक्ति मेंना नक्तों जो आपाई बाद्यों की ओटना, तेनु करी सत्तों कड़णा नवे लोका, जेवग मिठ्व्खयाहंकार चतना, तेनु सरचतना रही कर्मं ओजा मिला, ये जे की पापा नो कर ची, से भी सरे, हमें बोनना परिताइदी नहीं, यार पापा एते तिब्रो आव पापार मास्तरा एते ओजी, हैं, तेही कथा गुपास पंगरों, भावा प्थर को उचंती, गीतार उधार करी, भावा आंकर उधार करी कुष्ण नहीं, ज कि शत्ती को भाव संपन्न बिक्तिमने सुर्गवादी उद्णा त लुपवगी जांते, राजशी को संपन्न बिक्तिमने जो मने पापो एते तिब्रो आ नो है, शेमने मत्त्य लुपरे, पुणि मनुष्या जन्मा पांती, उन तापर दां कर्णों से र पस जन्मा किन जो मने तामसिक भब अपन्न गुथी मने, तो मने निस्चित अबरे नख पलू, एबंग ए जगतरे कडि जुगरे प्राय समस्ते तामसिक संपनो, तामसिक संपनो बेख्ती मने तो को आजय सुद्र, सुद्र रपरिभास, निरुपित है चे अनेक आचार जो मने बाक्ष् कि के दो निसे तो को आज़े तामसिक संपनो सुद्र, तो मने निस्चित अफनो प्रेग पुन्यकार्म प्रवादी उच्छ लोको जानती। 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 ते लोको जानती। पुन्यकार्म प्रवादी। पुन्यकार्म प्रवादी उच्छ लोको जानती। बढ़को जानती। his next life is determined his next life next life in the sense life after death next life does not necessarily mean life in this earthy planet again that life may be life in the heaven life in the hell or life in the earthy planet it is just said next life life here after but many of us misting its next life means life again in this earthy planet in human life it does not mean that it truly means the life after the end of this life so if a man is indulged with irreligious activities that is Thanda Panya if a man is indulged with irreligious activities with sinful activities he is bound to go to the in this planet if a man perform under the mood of passion he is not involved in that sinful activities but perform under the becoming the victim of ahankar ego such persons again take birth in this earthly planet but those who are indulged with sinful activities they go to hell and those who perform the religious activities most of them go to heaven and heavenly planets but whatsoever it may be those who perform the work without Krishna consciousness they are bound to earn some sinful reactions of that karma but the intensity of that sinful reaction if it is very low so they take birth either in the heavenly planet in the body of demigod but when the result of that pious activity is finished they return back to the earthly planet in order to undergo the reactions of the lower karma performed by them but because they used to return from heavenly planet so they are generally a very broad mind and large hearts of this nature though they suffer but those who do not indulge in that much sinful activities but perform under the mood of passion they make big factories hundreds of people get employment so they get opportunity to maintain their livelihood so something and they feel pride that they are the maintainer like this so people those who perform under this kind of mood these people normally return back to the satsi planet with human stresses but they are very selfish suppose somebody asks any favour from them they always think ok I will favour him but what I will get in return if there is no hope to get anything in return no money they afford to help anyone but those who return from hellish planet they carry a very very ugly mentality because they forget the punishment they had undergone so they become victim or they just indulge in sense gratification considering sense gratification is be all and end all of life so some acharya says the people those who go to heavenly planet because of pious activities these people those who return to human species of life because of less sinful activities but more pious activities but under the mood of of fauci go for the name fame and adoration so these kind of people normally both of them together constitute ten percent of the human population ten percent and other ninety percent people are bound to come to hell because knowingly or unknowingly they are indulging sinful activities one example can be given many people think that let me not be involved with others activities let me not criticize anybody let me not blaspheme anyone let me live in a solitary place like Ken Australia Ken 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 Mulumba let me live in a solitary place like Mulumba let me be away from human populations I will be happy but those people do not understand that the real source of eternal happiness this real source of supreme peace is the divine lotus feet of Jagannath Sri Krishna so forgetting that when they try to discover the source of happiness and peace in the material nature they only befool themselves so a story is there an example from Purana there is a nice story that once a rich man was there he was very rich he had he had only child he was a son so this man became old and when he was about to die he called his son he told my dear son the amount of property that I have earned in this lifetime if just by idling your time you will continue to spend it and if you marry for your fourteen generations to come this would be more than enough but but I have my only request to you as your father that please live in a beautiful place please live in a very good place then his father left his body so this son and from all the funeral ceremony and all the jargon after 11th day was over he thought this is the least that I can do for my father for the solace of the departed soul of my father I should go to a very good place so he had a boat big boat he sold all his landed property converted it to precious jewellery and others and some household belongings costly now costly wood made furniture and others put everything in the boat then left the boat in quest of a good place to live so that his father's solace father's soul will get solace so after extensively travelling on the ocean he came across a beautiful sight he saw a lofty hill from that hill a stream was flowing downward and there was a river at the bottom of the hill the stream water joins the river then both the stream and the river join the bay ocean after a while beautiful sight he thought if I will construct a house and live here my father's soul will be very happy so he has lot of money he built a small house lived there but little away from the area where he has constructed his house was a village everyday those villages are hundreds in numbers they go to their paddy field to cultivate their land they go beyond this man's house so this man this young man after having his lunch he used to roam inside the sea by his boat singing song for two hours then again in the afternoon he used to just roam inside the sea or in the river by his boat very happily and returned there so these villagers but they were struggling like ass from the morning till from dawn to dusk very much cultivating land so when they every time they came and saw they developed enviousness who is the stranger we have been working like like an ass we are not getting enough in him to meet both the times the food but this man the stranger before us he is enjoying his lifetime singing song so they developed jealousy so what happened once when they were returning the residual time of return is dusk evening but two hours before an old man returned he knocked the door of this young man he opened the door he said i am very thirsty he said should i give you a glass of water no no give me some lemon juice no all right no sir please take your seat there is a pot outside his room and i will prepare oh my son please put there some ginger juice all right mausa uncle i will do it oh my son please put little salt now all right uncle i will do it now oh my son please add a spoon of honey now uncle honey is not at my residence let me go to dealers market and buy now all right please go when he had gone to buy the honey so this old man entered inside his house and bolted the door from inside then when this young man returned with honey he found his door was bolted he shouted angrily this old man opened the door he said who nonsense you are why you are disturbing me at my home no uncle you are thirsty no i am thirsty what nonsense you are talking this is my home so this young man was puzzled he said what are you talking so in the meantime other villagers joined this old man he says nonsense it is this house villains to our uncle who are you who are you will kill you so this man could sense that he is in a dangerous time so he just acted he has some intelligence he said oh that means in that trunk whatever precious things i kept these are yours your uncle's now yes now this albina is also your uncle's now yes now so the gold ornaments and jewelry which i had dog under the peak of the mountain that is also your son yes i was worried that now there it is yours so he started running so including this old man they started running towards the peak of the hill so taking the advantage of this he returned back to his home and there is a sloka in chanakyanita sloka saabdwanase samitpane abhityajuti pandita a wise man give up 50% to save his life in danger so whatever precious belonging he should gather he gather put it in the boat and started living with us so why this example is given a conditioned source try to attain peace by his mental speculation going to a solitary place and this no until and on you may go to solitary place or you may live in the home that is secondary naratamdha shakur karn kachin dhe gruhattevabh banantha thakar haa goranga bolida naratamma maagetara shanandha tumeen gharayrhova jaungalara shanandha dhe cintu haa goranga bolida kamanha bhagavankara charnasitabha bhagavar chetanarahi kajayatara tahaanhe tumeen sae dibhyananda nityananda satswata paramananda chintu haa chintu haanandha chintu haanandha chintu haanandha chintu haanandha chintu haanandha chintu haanandha sahabu santhi and chintu haanandha chintu haanandha chini amandha chintu haanandha chintu haanandha lajaanandha तानो हले अमे स्वर्योचतनार कर्म कले पाप्प करिवा ग्यामधुतमानमदर भुसराद। The reason to give this example is a condition source, if try to attain eternal peace and bliss based upon his mental speculation, it would be a simple waste of time, because Krishna and the Divine Lotus Feet alone is the source of infinite, supreme, absolute peace, bliss, joy and happiness. Nanda Nandana, the son of Nandamara, Bansivadana, whose Divine face is always, you know, that looks, that is always gold by the fruit. Nanda Nandana, Sundara Giridhari, so inconsiderably handsome, lifter of Giridhari, holder of Giridhari, Gavardhan, Adikanda, He is the most primeval cause of all the Kajash, Paramananda, He is the infinitely, supremely blissful, Sansaruparaparita, O that Lord Hari, Krishna, please deliver me from the dreadful ocean of materialistic nations, Sansaruparaparita. Upanishad says, Om Anandamabhasya, Arthad, Internally and Externally, infinitely He is Anandamabhasya, He is blissful, supremely blissful. Upanishad says, O Krishna, had you been not residing as super soul in the heart of the living entities, then far from experiencing bliss, pleasure and happiness, even on whose part it would have been possible to breathe. So, He is the source of supreme peace and supreme bliss. तरामकरी, Krishna Amalakarha, Chira Santi, Chira Sukhara, Paramuruchya, that is, I am the one who said, Jana Duttamana, Chira Santana, Chira Santana, Jivoan Zapana Karantana. This is what we said, Jima Duttamana, which is as a Kajra Santana, सेई माने ही जिवन और सुजोगनियंती सेई माने ही प्रकुतेरे चत्तुर भक्त सेमान अंकोजे कृष्टना भजन करे ते परें को आला यही जना भजे कृष्टना सेवड़ा चत्तुर तो आज ते स्वास्थ भल लगो नी तरुट राजिरा यही जना भजे कृष्टना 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 भजे असक्षंगा पाहड थेख पर्वद परियास। तिन सक्षंगा जुट्व ही गले सक्षियास। सक्षंगा जुट्व ही आमुकु रुष्ट्न चेतना सिरादा है। याद परिगण 24 गुटा लक्ति सिदांग सर्शिति प्रभपाजी महरास कोंती आमारी आमुकु रुष्ट्व ही आमुकु रुष्ट्रव ही गले। जदे निज्यो गुत्य ही सिह हुंता, अनुशुटी मिनिथ, अनुशुटी सेकंद भूत्य वेलुहाविला, गुत्या शेकंद भाइबाने साइ, गुत्या सेकंद माया पक्षरे, जथे स्टाम्ण चिन चाप्रप्षोण। So the essence of the sermon of today, that we should perform under the mood of Krishna consciousness. justice, and Jyais Krishna says, we should drink, we should eat, we should walk, we should perform, we should travel, we should sleep, we should do everything for this culture. Then only we can attend His Divine Lotus which is the infinite, supreme, absolute, source of supreme immortality, lamentlessness and fearlessness. तेंकरी से अर्भाइचर नार बिंदा, अरे निजो को संपुना समर्पी दाइ, से समर्पी ता प्रणा में कार्यो के दाइट। we have to perform under that mood, and that mood is possible in association with devotees. If we feel we should dissociate from non-devotees, we cannot, even if millions of lives will go away. But if we develop, if we gain association of devotees, then automatically we will be dissociated from the non-devotees. But who are devotees? Again, one may look like devotees, but one may be a paka non-devotee, then one who looks like a non-devotee, but he may be a real devotee. पोनी भक्त किये, जनक्तिलाग धार्देला भक्ता है जायनी, तो यता मालिक्तिलाग धार्णा नक्चा वोटे बेक्ति परवा भक्ता है पारे, मालिक्तिलाग धार्णा थे रत्ति परवा छड़ना करिये थागा, तो यतनक्तिलाग में यानिवा चुपू। यत्में सास्तर कोच निजो को एक भक्तर पर्णत करया पाई, तुपा विख्या करो, चेस्टा करो, निजे भलत्तिले दुणिया को। If you are right, the entire world is right. तेमक्र ए अजिर अबसर है, we should beg the inconceivable benediction of the Supreme Lord शुषि जगनाथ बार्देव सुभधा सुभधा सुःफंग, शुषि मादर्देविस लप्मी सर्फथि, शुषिद्धधसुदर दर्योरंग महा प्रभू, स्षिसी जवनात बारध्यशी बजद्रा सिस्वता सिसे गोई नित्ता हम सिसे किरिराज महराज सिसे मदन गुपाग सिसी शिद्ष लेष्एर महादेव परमाभष्टनवी परमकृष्टनप्रेशी बरंदादवी फर्तितवी त्रुट सिमाराणी सब्सक्राइबं सब्सक्राइब सब्सक्राइब छिवीराज महराज सिसी दिव्या स्वाग्वाम स्वासमों गवर चरनार विंदु गुंदा दिविभक्ति दिव्यो सिमारने सील गुरुदेव सील खोपान अल दी बश्नमा बश्नमी बिस्नुदुतास जमनुदुतास आंद सिमा धगवत महाप्राण आंद सिमारने स्वाध्राण गुंदर गवर टॉप्टर्टेव दुप्न अगवक्ति आंद सिमार गवक्ति अवित अन्दुतुत अपटी लिए बिसे को भावश्य खिवादि टूंदुतुत आंद परत हो इन धंदुतुत कोस्या है in our heart from tiny memorial and get our heart and mind filled in with most nectarine Sushi Pariguru Vaisnava Guru Krishna Seva Prema Bhakti Bhaf, with that move let our heart and mind be filled in by the Cajlas Morsi with the Sambhal prayer the discourses on Simad Bhagavatam comes to an end for tonight Hare Krishna Jayam Kunna Paramaradhyatama Sad Guru Deek Srila Gauragavinda Sad Guru Marathi Lord Jayam Kunna Paramaradhyatama Sad Param Guru Deek Srila Abhachar Naravinda Bhakti Vedanta Sunu Prahyukaji Nitya Sad Guru Marathi Lord Jayam Nitya Raya Prabishta Shri Srimad Bhakti Siddhaanta Sarasuti Gostrami Prahupaji Marathi Jayam Panamangala Me Sad Guru Satsi Shafranampara Jayam Anant Kati Vashnava Brindha Samavita Bhakti Brindha Srimad Bhagavatam Kathakitkan Jajyam Srimad Bhagavatam Kithakitkan Jajyam Samavita Bhakti Brindha Samavita Bhakti Brindha Gaur Chalananda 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 That is the chief quality, Gauradev has answered it many times. The chief symptom of the pure devotee of the lord is the completely surrendered source. Hardly matters how many Shastra he has gone through, how many lectures he has attended or how many speech he has delivered. these matters, but these are of secondary importance what is the prime importance factor is to what action he is surrendered a surrendered soul with unchurching faith one who does everything for the pleasure of Krishna he never bothers if he is criticized, he is attacked, he is blasphemed or he is praised he never reacts adversely seeing that why he is not praised or somebody else is praised so long one develops envy seeing that he is not praised, others are praised his services are not recognized without doing anything, his services are recognized all this kind of feeling, so long it is there it is the proof that we are not surrendered emotionally one may develop faith in Hari that is also partial faith, that is not surrender a surrendered soul never bothers his mind for the worldly action and reaction as a guru he performs like a common man to chastise his disciples to set right them but inwardly he never reacts whether he is praised or he is blasphemed so all he does, he needs to do for the pleasure of Krishna, for the pleasure of Guru and Krishna he has nothing to do for his pleasure when somebody actions forces him to do anything for his pleasure at physical plane, astral plane or psychic plane that means he is serving Krishna is there but it is not at a surrender soul such souls are very lucky to make advancement because Krishna says, Svodpa even if somebody observe the Bhakti Yaga in a minor way that will save them from great danger so those who do render services in this mood they are no doubt secured but the ultimate goal of Krishna Prem to attain that, one has to be completely surrendered so those who do partially with this attitude they make gradual process of development once become surrendered provided if they don't commit any Bhashna Vaparath if they commit any Bhashna Vaparath then such, you know, the partial mood of surrender and whatever they perform that will drag them down if they remain free from Bhashna Vaparath but gradually make the advancement then definitely once they will become completely surrendered souls like Prabhupada and Gurudev and surrendered soul is the chief symptom of the pure devotee of blood ok? Hare Krishna I will chat with you again wait for a minute Jazza झाल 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 झाल